नमस्कार खब्रांदेश बुलेटिन विछ थ्वड़ा स्वागते मैं हां तरन्शीत कोई विलंपेश ने चोन्मिया खब्रां संसद विछ राहूल गांधी दी मौफी नू लेके सत्ता तेरते विरोधी तेर्दी आपसी ब्यानबाजी लगातार जारी दोहां सदना दी बैठक दिन पार लेई मुल्तवी पारदी जी च्वंटी दी ब्रदानगी हेट दूजी सिख्या बारे कार स्मूधी बैठक कल तो अमनी सर्विच उनत्ती देशा ने नुमाएंदे लहरे ने ही साथ पंजाद देए सिख्या दार्यां देविद्यार्थिया विच जी ट्वंटी नू लेके उच्शा केंदे सरकारन उसार देश पार विश्कुल संताली सुवर ताली किसान उत्पादिक संगठन रजिस्टर टिचीन ने 15 मार्च तो विदेशी नागरिकान लई वाकपक श्रेनिया विच फिर तो विज़ा जारी करन दा कीता एलान ते हुन खबरां विस्थार नाल संसत विच सत्ता तीरते विरोधी तेर्दी आपसी ब्यामडाजी लगातार जारिये राहुल गांधी दी माफी नू लैकी बीज़ेपी अड़ी होई है जटकी कांगर्स ने इसनों ना कार देता है राहुल गांधी दे ब्रिटिश संसी मेंबरां दे सामने देशनों अपमानित करन ते कैम्परेज विच देश विरोधी ब्यान देन दा मामला आज भी संसद्विच चाह रहा संसद्विच बजट इस लास दे दूजे दिन सत्ताते रते विरोधी तेर्दे विच कार समुद्धे ते खिचोतां जारी रही लोकसबादी कारवई शुरू हुन दिया हंगामा शुरू हुगया जिस करन सदंदी कारवई दोपैर दो वजे तक मुल्तवी करनी पई दो वजे कारवई फेर शुरू हुन ते हंगामा जारी रहा जिस करके कारवई दिन पाल लई मुल्तवी कर देती गई पर आधिर बाद विस सदन दे नेता प्यूष कोईल ने कांगरस सी नेता राहूल गांधी वलनों बीदेश विशविच पारदी संसद दे अपमान की दे जानू लेके उना तो माफी दे मांग की थी इस विलावा उना ने संसद वनो राजीव गांदी कलाफ मता पास करन दी विकाल कही प्यूज गोईल ने कांग्रस समर्थन करन वाले राजने तेक दला नुवी समर्थन ना करन दी अपील की थी उना किहा कि संसद आप मान करन वालें देनाल खरना ठीक नहीं है ओते कांग्रस ने भी राहूल गांदी तो माफी दे मांगते हमलावर रुख अपनाया कांग्रस ने ता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि राहूल गांदी माफी क्यों मंगण इस रान प्रिस्ट चार दे मुद्धे ते भी दोहां ती राविच ब्यान प्यासी रही केंद्री मंत्री अन्राग ठाकुर ने FATF दी जान शत्य प्रेंका गांदी दे पेंटिंग दा मुद्धा उठाया होना दोश लगाया कि गांग्रस दी राजविश पदम पूश्चन वर्गे स्तनमान जनक एवार्ड वी विक दिस्तान करवाने तक के गंभीर आरोप आपसके सामने लगे थे इस दुरान विरोधी तिरनेवी जांच एजन्सिया दे गलत इस्तमाल दा मुद्धा उठाया ते प्रिस्टाचार दे खलावकार वेनू राजविश नीती तो प्रेत तस्या पारदी जी ट्वंधी दी पर दानगी हेट देश दी वाकफा कीसिया मेंच वाकफा कारस्मोहादियां बैटका लगातार जारी ने एसे लड़ी तैत अमरी सर्विश कल तो सिख्या बारे दूजी कारज कर स्मूधी बैटक शुरू हो रही है जी ट्वंधी देश्रां ते प्रतिनी डाटा उंग युवान दा स्वागत वी रवायती तरीके नाल कीता गया बैटक नू देगने आ पुलिस ने इस रख्या दे सकत परबंद कीते ने अभी आमरी सर्श शेर दे कई हिस्या मेंच पुलिस ने फ्लाग मार्च वी कीते है इस दुरान सिख्या मंत्राला बैज़ते चुद सिख्यास कतर संजे मूर्ती ने कहां कि सिख्यास बंद इस वर्किन्ग गर्प दी मीटिंग विच उनती देशा दो रमाए दे हिस्सा लह रहे ने उना की हाग इस तो बैलना इस ग्रुप दी पहली मिटिंग चनए वे छोई सी जद्कीतीजी मिटिंग पुवनेश्वर रते चौथी मिटिंग पूरे वेच होवे की उना किहा कि कल होनवले सेमिनार वेज पंजाब पर तो सिख्यादार्यां दी हिस्सेदारी यकीनी बढ़ाई गई है दूरदर्शन ना गालबत कर दिया होना इस मीटिंग दे मनतब भारे दस्या सर किस उदेशे को लेकर ये आज़ोजी भी कहा दा यह जी ट्वंटी का एड्डेकेशन विकरीं गॡूप का दूसरा मीटिंग है पहला मीटिंग जो था वह चन्र睿 में हुआ था उस चन्र睿 वरकिंग गॡूप में उसका टॉपिक था यह टेक लर्निंग वो सेमिनार का मुक्या टौपिक था अमरिच सर में जो हो रही है उसका मुख्य टौपिक है रीसर्च और कलाबरेशन, इनोवेशन के लिए, यहाँ पर आयाईटी रोपड के माध्यम से हम ये और गनाइज कर आ रहे हैं, जिसके लिए ये सेमिनार में रिसर्च और इनोवेशन के ऊपर चर्चा होगी और उस चर्चा में किस तरह से हमारे अकैडमिक इंस्टिटूशन को और जाज़ा कॉलाबरेट करके इनोवेशन को आगे कैसा आगे बढ़ा सकते हैं उसका एक ये उद्देश्य है साथ साथ में एक एक एग्जिबिशन का भी आयोजन किया जा रहा है जिसमें ना कि सिर्फ पूरा भारत सर्क प्रदेश में पूरे अकैडमिक इंस्टिटूशन में जो स्टार्ट अप्स आई हैं उसका प्रदेशन ना करते हुए भी पंजाब स्टेट में जो यूनिवरस्ट यहां रखे हैं साथ साथ में जी टवन्टी के कंट्रीज के भी एक्जिबिट्स होंगे उसमें उनके भी स्टार्ट अप्स इस एरियाज में प्रदेशन किया जाएगा यह एक्जिबिशन सिर्फ डेलिगेट के लिए नहीं है पहला दिन उनके लिए रखा जाएगा ताकि वो ये G20 के साथ जो कंट्रीज के डेलिगेट्स हैं, वो आके ये एक्जिबिशन को पूरा अराम से देखे, उसके बाद ये तीन दिन हरे के लिए खुला रहेगा, जिसमें हम एंशॉर करेंगे कि यहां के पूरे एजुकेशनल इंस्टीशन्स और बचे और फैक्टल्टी ज ये जो हो रहे हैं, वो जो आ रहे हैं, उसका एक पहल है। ये लिए लग्या करेंगे का झाला घराम से पोलस्टी खुलाज होंगे जाएंगे कोनिया को टीन होते आतर विए, बच्शकेशन अन्स्टी के खुलाज हैं ये वहिरा कोई धूरा दिन करेंगे को युछएव स्विछेशन थार इश्केल सुटन हैं उसके तीन हैं गराम ए हम पूरा मतलब सारा सेट अप कर रहे हैं इंटरनेशनल गेस के लिए हर एक बंदा असाइन है कि कौन कौन से फॉरं गेस्ट आहेंगे मतलब सारा वेल प्लैंड है दा एक ग्रूप G20 तैती कदिक आरित यूथ फोर में जेडी G20 देशां दे नौजवाना नुए के बेतर मंच पर दान कर दिये तांच वो अपनी विचारां दा अदान पर दान कर सकन हाथिक फिर आप हो अपनी देश दे विकास विच योगदन देन देन दे त्यार हो जान द देश विच वागवग उनिवर्स्टियां तेक ओलजां विच नौजवाना ना सबंदित प्रोग्राम आयो जीत कीते चा रहे ने जेडे यूथ ट्वंटी ना सबंदित पांच थीमा दे अधारित ने इस मीटिंग विच पैनल डिसकशन नू चार हीसियां विच वंडिया गया है इस मंच रही जी ट्वंटी देशां दे नौजवाना समेत पारतवलनों सद्दे के मेमान देश दे नौजवान वी आपने विचार एतितिजर बे सांजे करनगे सरकान नी सूचीत कीते है कि देश पार विच कुल सन ताली सुर ताली के सान उत पादिक संगठन रिज प्रती एफ्पियो दी विद्टी सहायता दे नाल नाल एफ्पियो दी किसाना नौ ग्रेडिट ग्रंटी सुहूला तते एकुविटी ग्रांट दे रही है केंदे सरकार नी दुराय कि उप्रेस दी कामकास विश दखल नहीं देंदी है ते देश विचिस दी अज़ादी समर्थन नहीं कर दी नदियां दी संबाल ली को मांत्री दिवस मौकी पंजाब परदूशन रोगताम बोट वलनों कगर पुल डेरा बसी विखे नगर कॉंसल डेरा बसी दे स्टाफ दे सयोगनाल अन अधिकारित दंप दी सफाइदा का म मुकमल की था गया पंजाब दी वि दे थैले वन के प्लास्टिक दे लिफाफिया नो रोकन समन्दी मोहिम शुरू करनन लेई वी कहा गयाई जिकर योगी की नदियां दी संबाल ली को मांत्री दिवस हर साल 14 मार्च नो मनाया चांदाई जो दर्यावान बचाउन साम संबालते उना दी महत्ता बरी जागरुक पंजाब पुलिस वनों पांजुलाइद हुजार बाई तो हुन तक नोसो बाट वपारक मामिया समेत चुरासी सो टवनजा एफाइयार दर्श करके यारह हज़ार तेनसु साथ नशा तसक्रान उगरफ तार की थाई चंडिगर तुजारीक प्रेस म्यान विच पंजाब पंजाब पुलिसियां टीमा वलों गुजरात तेमा रास्ट्र दियां बंदर गाहां तो 147 शारिया पांच किलोग्राम हेरोईन ब्रामत की थी गए IIT रोपड नो देश्टीक वकारी संस्था होन दा मान हासले रोपड शेर तो तकरीबन पांच किलोमेटर दूर इस संस्था नो स्थापित करनते करोणार पे खर्ची गएने पर इए हैरानी वाली गाले के संस्था तक लिजान वाली सडकते स्ट्रीट लाइटा मौझूद नहीं नेयत रात समेह नीराच छाय रहन दाए एक रिपोर्ट तक इबन पांच किलोमेटर दूर इस सवकारी संस्था तक रात समेह पॉंचना सार्यान लई परिशानी दा सबाब बने रहन दाए कारण ये सडक ते स्ट्रीट लाइटा दा ना होना है और लाइट्स नहीं है और स्रिफ रात का नहीं है पेरेंट्स इन फाक्ट फील सेफ फील नी करता है दो पैर को भी अगर अकेली लड़की जाए बस स्टांड वगरा से कामपस कर जदो भी असी किते जाना हुंदा है राते ब्राते या कोई सीवरे दे खड़े पाणी दी समस्या संस्ता दे विद्यार्थियां आते अध्यापकान लई एक वड़ी परिशानी है इस बारे कई बार अधिकारियां तक आवाज पुचाई गई पर कोई सुनवाई नहीं होई मतलब it is very unsafe for the students of IIT as well as जो आसपास में लोकल से रहते हैं उनके लिए भी यह चीज एक काफी बड़ा इशु है तो काफी टाइम से स्क्यूपर हम लोगों ने अप्रोच कर रहे है to contact the authorities की कि किस तरीके से हम इस इस इशु को administration के पॉइंट से भी काफी बारी इस इशु को आगे फर्दर हाइलाइट करा गया है दुनिया पार विच पंजाब दा ना रोशन कर रही IIT रोप पर दे विद्यार्थिया ते अध्यापका दी एही मांगे के सरकार ते परशासन उना दी एस सड़क नो रोशन करन दे नाल नाल होर्स मस्यामातों भी छेती तो छेती छुटकारा दिवावन अवतार सिंग कंबोज नाल शिशु शर्मा शांतल दूर दशन समाचार जलंदर चीन ने 15 मार्च तो विदीशी नागरीका लेई वाकवक शुरेणिया विच फिर तो विजा जारी करन दा एलान की थाई चीन ने तिन सालां दी यात्रा पबंदी तो बाद ए एलान की था चीन दे सरकारी टीवी चैनल ने विदेश मंत राले दे दूत कार माम्या बरेवे पाग दे हवाले नाल आज वे खबर देती है एलान सोमवानू राष्टरपती शी, चिंग, फिंग, अते परदानमंत्री वी क्यांग दी अग्राई बिच नवे कारजकाल दी शुरुवारत तो बात की था क्या मार्च थो जारवी विच्छ चीन दे शैराविच कोविट दे मामे सामने आउनते दुनिया पारविच्छ महमारी फैलन तो बात चीन ने हर तरांदी विजराद करते थे साल चीन ने इस महीनी तो न्यूजी लैंड रूस अते मलेशिया समेत कुछ देशां देशां दे यात्रियां ले कोविट स्बन्दी नियमा विच्छोड देती है पारतों ओन्वले यात्रियांनों अपनी यात्रा देर ताली कंडियां दे विच्छिद्ना का रात में कोविट जांच रिपोर्ट दिखोना जरूर ये देजनाली खबरांदा अबलेटन खत्म होया इस शासतियों नमस्कार